दोस्तों हम बात करें कुछ माईने पहले की यानि कि लॉक्डाउन की जब हम सभी का घर से बहार निकलना रस्टिट्रिक था तब सारा ओफलाइन मार्केट पूरी तरह से बन था लेकिन गूगल, फेस्बुक और यूजीब जिसे कई प्लेटफॉम अपना काम इजी ली कर रह तो इसका एक बड़ा सा सिंपल सा जवाब है AI, means artificial intelligence, आज की इस वीडियो में हम AI के बारे में बात करने वाले हैं, so let's begin अगर हम artificial intelligence को breakdown करें तो artificial का मतलब हुआ main made, यानि कि इनसानों के दोवारा बनाएगे, और intelligence का मतलब हुआ बुद्धी मत्ता, और इसका मतलब किसी भी काम को करने के लिए, उसके बारे में सही डिसे सिल लेना, it means humans के दोवारा बनाएगे ऐसी ऐसी चीज जो किसी भी काम को कर जंदे के पहले या उस काम को करते हुए, किसी भी problem का solution खुदी ढूंड लेगी, इसका सबसे अच्छे example है, आपने movie में देखा होगा, अब बात आती है कि artificial intelligence को develop करने के ज़रत हमें क्यों है, so इसका सीधा सा जवाब है, humans ऐसी machine या robots develop करना चाहते हैं, जो उनके किसी भी काम को easily कर पाएं, जैसे Tesla की driverless car, it means जो time आप driving करते time waste कर देते थे, अब उस time को आप किसी productive work में लगा सकते हैं, आपकी जगा car खुदी आपको आपकी destination तब पहुचा देगी, और इससे होने वाले accidents भी खत्म हो जाएंगे, गाइस AI भी दो तरह की होते हैं, पहला है weak AI दूसरा ह नहीं कर पाएगी, जिपकि strong AI में एक ही robot multiple task को perform कर सकता है, दोस्तों अब बात आती कि यह complete AI बनता case से है, इसके लिए सबसे पहले process होती है data collection के, जिसमें various sources से data को collect किया जाता है, इसके बाद machine learning, जिसमें सारा data किसी algorithm की through machine या robot में fit किया जाता है, और फिर आता है language selection, जिसमे machine को humans के साथ interact करने के लिए trained किया जाता है, इस तरह से एक complete AI बना दिया जाता है, खेर दोस्तों अंजाने में ही सही, बड़ हम daily life में AI का use तो करते हैं, जैसे google lens, आपके phones की camera की beauty mode, इसके अलावा medical और business field में इसका use होने लगा है, खेर इस artificial intelligence के फायदे तो आप जानते ही, त अब ज़रा इसके नुकसान भी देख लीजिए, गाइस अगर humans का काम robot करने लगे तो कई लोगों की jobs छिन जाएगी, और अगर हम ऐसे ही artificial intelligence पर depend होते रहे हैं, तो हम आलसी होते जाएंगे, बट अन्नोर्णली हम मशीनों को powerful और intelligent बनाते जा रहे हैं, तो दोस्तों यह थी क कानी कैसी लगी, यह मुझे जरूर बताएं, वीडियो पसंद आ चुकोई दिसे like कर दीजे और खुब सारा दिल से share कर दीजे, चैनल को subscribe कर दीजे, notification बल आइकन को प्रेस करने के साथ, मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई